Butterfly मतलब तितली। तितली ज़्यादातर हर जगह पर पाई जाती है। ये बहुत सुंदर तथा आकर्षक होती है। दिन के समय जब ये एक फूल से दूसरे फूल पर उड़ती है तथा मधुपान करती है, तब इसके रंग बिरंगे पंख बाहर को दिखाई देते हैं। तितली के शरीर के मुख्य तीन भाग होते हैं, सिर, वक्ष तथा उदर। इनके दो जोड़ी पंख तथा तीन जोड़ी संधियुक्त पैर होते हैं। अतः ये एक कीट है मतलब इंसेक्ट की कैटेगरी में ही आता है। तितली एक लिंगी प्राणी है, अर्थात नर तथा मादा अलग अलग होते हैं। मादा तितली अपने अंडे पत्ती की निचली सतह पर देती है। अंडे से कुछ दिनों के बाद एक छोटा सा कीट निकलता है, जिसे हम कैटरपिलर अथवा लार्वा कहते हैं। ये पौधे की पत्तियों को खाकर बड़ा हो जाता है और फिर इसके चारों ओर एक कड़ा सा खोल बन जाता है। इसे हम प्यूपा कहते हैं। आप जानते हैं, कुछ दिन के बाद प्यूपा को तोड़कर उसमें से एक छोटी सी सुंदर सी तितली बाहर निकलती है। तितली का दिमाग असल में बहुत ही तेज होता है। देखने, सूंघने, स्वाद चखने व उड़ने के अलावा जगह को पहचानने की इनमें अद्भुत क्षमता होती है। तितली का जीवन काल बहुत छोटा होता है। यह ठोस भोजन नहीं करती। हालाँकि कुछ तितलियाँ फूलों का रस पीती है। देश की सबसे तेज उड़ने वाली तितली मोनार्च है।
Hope you liked the video. Please like and subscribe to the channel for more videos.